तो दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे कि आप कोई सा भी documents edit करके आप background verification में दिखा सकते हो, क्या वो पॉसिबल है कि वो documents चल जाएगा। तो मैं आपको क्लियर यहाँ पे एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि जो background verification का प्रोसेस है बेसिकली वो डिपेंड करता है आपकी प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में। अब प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन का क्या यहाँ पे डिपेंडेंसी है उस पर बात कर लेते हैं। तो बेसिकली फॉर सपोज आप किसी एक XYZ company के लिए काम कर रहे हो एंड उस XYZ company ने आपको documents दिए, हो सकता है वो experience letter हो, हो सकता है वो offer letter हो, हो सकता है वो टर्मिनेशन लेटर हो, हो सकता है वो रिलीविंग लेटर हो, कोई से भी documents अगर आपको उस ऑर्गेनाइजेशन ने दिया है एंड आपको ज़रूरत पड़ती है वो documents edit करने के लिए, जब आपका टर्मिनेशन लेटर होता है, आपका अब्सकॉन्डिंग लेटर होता है या निगेटिव परफॉर्मेंस होता है, जब आपको ये ज़रूरत पड़ती है कि चलो documents edit करते हैं और नेक्स्ट वाली कंपनी में सबमिट करते हैं। तो मैं बता दूं दोस्तों आपको कि ये गलती आप बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि जो documents आप अपनी फ्यूचर कंपनी को सबमिट करते हो, मान लो कि आपको प्रीवियस कंपनी से डॉक्यूमेंट मिला है टर्मिनेशन का और उस टर्मिनेशन को आपने चेंज करके बना दिया experience letter और वो experience letter आपने नेक्स्ट कंपनी को सबमिट कर दिया। अब वो नेक्स्ट कंपनी आपका background verification करेगी प्रीवियस कंपनी से जहाँ से वो आपको documents मिला था, एंड वो जो background verification है वो होता है उस बिहाफ पे कि आपने जो documents अटैच किए थे मेल में या जो documents background verification के पोर्टल पे अपलोड किए थे वो सारे documents आपके download किए जाएंगे। सारे documents download करने के बाद में आपको प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में, आपके प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में वो अटैचमेंट के साथ भेजे जाएंगे। Then आपका प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन उसे क्रॉस वेरीफाई करेगा कि ये जो documents है वो हमने ही कैंडिडेट को दिया था या मैंने ही कैंडिडेट को दिया था। उसमें लीगल स्टैम्प चेक होगा, लीगल सिग्नेचर उसमें किसके हैं वो चेक होगा। And one more thing, they will also check in the HR database that this is the genuine documents or not. तो वो HR के डेटाबेस में भी चेक करेंगे। तो फॉर सपोज अगर किसी को टर्मिनेशन मिला है, किसी को अब्सकॉन्डिंग मिला है, तो वो HR के डेटाबेस में भी होता है कि हमने कैंडिडेट को कौन सा documents दिया था। तो मैं आपको यहाँ पे डायरेक्टली सजेस्ट करूँगा कि do not change any documents for the next company, because अगर आप चेंज करोगे तो आपका background verification वो पकड़ा जाएगा एंड आपका टर्मिनेशन हो सकता है, अब्सकॉन्डिंग हो सकता है। क्योंकि अगर आप डायरेक्ट टर्मिनेशन सबमिट कर रहे हो, अब्सकॉन्डिंग लेटर डायरेक्ट कंपनी को सबमिट कर रहे हो, तो वहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ हैं 80-90% की आप कंपनी के साथ कंटिन्यू कर पाओगे या कर जाओगे। बट अगर आपने एडिट डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिया तो वहाँ पे आपका कंटिन्यू नहीं होगा, टर्मिनेशन आपको मिलेगा ही मिलेगा। क्योंकि MNCs में, मिड लेवल ऑर्गेनाइजेशन में आपका जीरो टॉलरेंस होता है अगेंस्ट background verification, तो वहाँ पे आपको bgv के लिए रिलीफ नहीं दिया जाता है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। बाकी अगर आपका कोई और भी क्वेश्चन हो या क्वेरी हो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो एंड स्क्रीन पे मेरा नंबर आ रहा होगा, आप मुझे वहाँ पे चैट पे पिंग कर सकते हो, WhatsApp कर सकते हो, पर वहाँ पे chargeable कॉल होती है। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like and subscribe. Thank you so much for coming here.